जय श्री राम। प्रेम विवाह, Lovemarriage एक ऐसा टॉपिक है जो सदियों से चर्चा का विषय रहा है। आज के नौजवान तो कुछ ज़्यादा ही इंटरेस्ट लेते हैं, वो जानना चाहते हैं ज्योतिषी से कि क्या उनका प्रेम विवाह होगा या अरेंज मैरिज होगा। तो इसकी जानकारी कुंडली देख करके आराम से लगाई जा सकती है। अगर लग्न भाव से पंचम या नवम भाव में, कहने का मतलब कि कुंडली के अंदर पंचम या नवम भाव में शुक्र या चंद्रमा है, कुंडली के पंचम भाव और नवम भाव में अगर शुक्र और चंद्रमा है, प्रेम विवाह की प्रोबेबिलिटी है। सप्तम भाव का स्वामी अगर सप्तम भाव में ही बैठा हुआ है, प्रेम विवाह की संभावना है। राहु और शनि इनके साथ अगर मंगल की युति हो जाए, राहु और शनि इनके साथ अगर मंगल की युति हो जाए, प्रेम विवाह की संभावना है। और कहीं से भी गुरु की दृष्टि सप्तम भाव पर पड़ जाए और प्रथम भाव में राहु बैठे हों, लग्न में राहु बैठे हों और सप्तम भाव पर गुरु की दृष्टि पड़ जाए, तो प्रेम विवाह परिवार के विरुद्ध जाकर के होगा। पंचम भाव में अर्थात संतान भाव है, वहां पर राहु या केतु बैठ जाएं तो भी प्रेम विवाह होता है। सप्तम भाव में शनि और केतु बैठ जाएं तब भी प्रेम विवाह होता है। सप्तमेश की दृष्टि अगर द्वादश भाव पर पड़ जाए तब भी प्रेम विवाह होता है, लेकिन सप्तमेश की दृष्टि अगर द्वादश भाव पर पड़ जाए तो प्रेम विवाह जो होता है उच्च कोटि का होता है, शानदार होता है। तो ये रही प्रेम विवाह की बातें। फिर मिलते हैं, तब तक के लिए जय श्री राम।